स्वस्थ रहने के नियम तीस साल से ऊपर वाले जरूर देखें और सुनें। पहला सुझाव, प्यास ना लगे या ज़रूरत ना हो तब भी हमेशा पानी पिएं। सबसे बड़ी स्वास्थ्य समस्याएं और उनमें से ज़्यादातर शरीर में पानी की कमी होती है, इसलिए जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। दूसरा सुझाव, शरीर से अधिक से अधिक काम लें। शरीर को हिलना डुलना चाहिए, चाहे पैदल चलकर या तैराकी करके या किसी भी प्रकार के खेल से, जैसे भी हो बॉडी का मूवमेंट होना ज़रूरी है। तीसरा सुझाव, भोजन कम से कम करना चाहिए। जितनी भूख हो उससे कम ही भोजन करें। अधिक भोजन की लालसा को छोड़ दें। अधिक भोजन कभी भी अच्छा नहीं होता, लेकिन अपने आप को वंचित ना करें। आप सिर्फ मात्रा कम करें। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स आधारित खाद्य पदार्थों का अधिक प्रयोग करें। चौथा सुझाव, जहाँ तक संभव हो सके वाहन का प्रयोग तब तक ना करें जब तक कि अत्यंत आवश्यकता ना हो। जब आप कहीं सामान लेने जा रहे हैं या किसी काम के लिए जा रहे हैं तो पैदल चलने की कोशिश करें। लिफ्ट, एस्केलेटर का उपयोग करने के बजाय सीढ़ियाँ चढ़ें। ऐसा करने से आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। पांचवा सुझाव, क्रोध छोड़ देना चाहिए। चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि चिंता चिता के समान होती है। चीज़ों को नज़रअंदाज करने की कोशिश करो। विक्षोभ की स्थितियों में स्वयं को शामिल ना करें। वे सभी स्वास्थ्य को कम करते हैं और आत्मा के वैभव को छीन लेते हैं। सकारात्मक लोगों से बात करें और उनकी बात सुनें, उनसे आपको अच्छी सीख मिलेगी। छठा सुझाव, सबसे पहले पैसे का मोह छोड़ देना चाहिए। अपने आसपास के लोगों से खूब मिलें और सबसे हंसकर बोलें। पैसा जीने के लिए बनाया गया था, जीवन पैसे के लिए नहीं। सातवां सुझाव, अपने आप के लिए किसी भी तरह का अफसोस महसूस ना करें और ना ही किसी ऐसी चीज़ पर अफसोस करें जिसे आप हासिल नहीं कर सके और ना ही ऐसी किसी चीज़ पर जिसे आप पा नहीं सकते। इसे अनदेखा करें और भूल जाएं। आठवां सुझाव, पैसा, पद, प्रतिष्ठा, शक्ति, सुंदरता, जाति की ठसक, ये सभी चीज़ें ही हैं जो अहंकार से भर देती हैं। विनम्रता वह है जो लोगों को प्यार से आपके करीब लाती है। इसलिए हमेशा विनम्र पूर्वक रहें। किसी को घमंड बिल्कुल भी ना दिखाएं, क्योंकि घमंड बहुत अधिक दिनों तक नहीं चलता।
नौवां सुझाव, अगर आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं तो इसका मतलब आपके जीवन का अंत नहीं है, यह एक बेहतर जीवन की शुरुआत हो चुकी है। आशावादी बनो, प्यार के साथ जियो, यात्रा करो, आनंद लो, यादें बनाओ, खुशियाँ इकट्ठी करो। दसवां सुझाव, अपने से छोटों से भी प्रेम, सहानुभूति और अपनेपन से मिलें। कोई भी व्यंग्यात्मक बात ना कहें, चेहरे पर मुस्कुराहट बनाकर रखें। अतीत में आप चाहे कितने भी बड़े पद पर रहे हों, वर्तमान में उसे भूल जाएं और सबसे मिलजुल कर रहें। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें। आपका जीवन मंगलमय हो। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं ऐसे और टिप्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।